Hello everyone, welcome back to gardening fire. मैं मीनाक्षी मान दिल्ली से, और आज की वीडियो जो है Plants Shopping के ऊपर है। तो मैंने कुछ प्लांट लिए हैं, मुझे एक प्लांट का नाम नहीं पता, आप ज़रा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको इस प्लांट का नाम पता हो तो। तो सबसे पहले तो ये मैंने पिटोनिया लिया है, बहुत ही सुंदर कलर है और ये पिटोनिया मुझे फोर्टी रुपीज़ में पड़ा है। प्लांट लवर के लिए जब भी कहीं पे भी वो प्लांट देखता ना, तो चाहे उसके पास कितने भी प्लांट हो ना, तो वो सोचता है कि हम ये भी ले लें, वो भी ले लें, हमारे पास ये नहीं है, ये कलर नहीं है। तो मतलब प्लांट लिए बगैर हम रह ही नहीं पाते हैं और यही हमारा शौक़ है। और दूसरा प्लांट ये मेरा कोलियस का है, ये वाला जो वेरिगेशन है, ये कोलियस मेरे पास नहीं था, तो ये भी मैंने फोर्टी रुपीज़ में लिया है। कोलियस प्लांट की ग्रोथ जो है सर्दियों में बहुत अच्छी हो जाती है और इसको फुल सनलाइट में रखें इस टाइम पे तो बहुत ही अच्छे से इसके कलर जो हैं खिल के आते हैं। इस प्लांट को ज़रूर लें क्योंकि ये बिना फूलों के भी बहुत सुंदर प्लांट लगता है। और तीसरा प्लांट मैंने ये प्लांट लिया है, इसका ही मुझे नाम नहीं पता है, अगर आप किसी को इसका नाम पता हो तो कमेंट में ज़रूर लिखना। इसके मैंने दो प्लांट लिए हैं, एक ये पर्पल कलर है और दूसरा ये मेरा पिंक कलर का है। तो दोनों ये प्लांट मुझे अच्छे लगे, मैंने ले लिए, लेकिन मुझे इसका नाम नहीं पता, तो आप ज़रूर इसका नाम बताना मुझे। इसकी फ्लावरिंग जो है बहुत सुंदर लग रही थी। देखिए स्टॉक में इसमें काफ़ी सारे बंच में फ्लावर आए हुए हैं और दोनों ही कलर बहुत ही प्यारे हैं। और जब ये प्लांट जो है हम बड़े गमले में लगाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करने वाला है। और ये विंटर का ही फ्लावरिंग प्लांट है, बस नाम की जो है इसका मुझे मालूम नहीं है। और ये मेरा जो है अगला प्लांट है डाइंथस का, ये मुझे उसने फ्री में ऐसे ही दिया है और देखते हैं इसकी ग्रोथ कैसी होती है। इसको मैं लगाने के बाद आपके साथ शेयर करूँगी। और ये जो अगला प्लांट है ये भी कोलियस है, ये भी उसने मुझे दो प्लांट जो है फ्री में ऐसे ही दिए हैं। तो इसकी ग्रोथ ज़्यादा अच्छी नहीं थी, इसी वजह से उसने मुझे ऐसे ही दे दिया कि आप लगा लेना इसको। तो मैं ये वाला कलर भी मेरे पास नहीं है तो मैं इसको लगा लेती हूँ, देखते हैं कैसी ग्रोथ इसकी चलती है। फ़िलहाल तो इसकी कंडीशन ठीक नहीं है, लेकिन डाइंथस अच्छा है, डाइंथस की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी। और साथ ही मैंने दो गमले लिए हैं, सीमेंट के हैं, ये दस इंच का पॉट है, ये मुझे फोर्टी रुपीज़ में मिला है।